किसने अफवाह फैलाई है कि पवन सिंह को नहीं मिल रही हैं फिल्में? नमस्कार, मैं किशन कुमार हूं। दोस्तों, चारों तरफ कुछ न्यूज़ चलाए जा रहे हैं कि पावर स्टार पवन सिंह इन दिनों सिर्फ स्टेज शो तक सीमित रह गए हैं। उनको लेकर बड़े प्रोड्यूसर, बड़े-बड़े फिल्म निर्माता फिल्में नहीं बना रहे हैं। पवन सिंह की फिल्में नहीं आ रही हैं और लोग पवन सिंह को लेकर फिल्म करना ही नहीं चाहते हैं। तो दोस्तों, इन खबरों के बाद मुझे भी मैसेजेज आने लगे कि आप इस पर कोई प्रतिक्रिया दीजिए, आप कोई वीडियो बनाइए और सच्चाई बताइए। भाई साहब, आज के दौर में, आज के डिजिटल ज़माने में कोई भी कलाकार खाली बैठ सकता है क्या? और उस पर भी अगर पावर स्टार पवन सिंह की बात की जाए तो क्या पवन सिंह बिना फिल्मों के रह सकते हैं क्या? इनको फिल्मों ने ही स्टार बनाया है, चाहे bhojpuri का कोई भी कलाकार हो। खेसारी लाल यादव थोड़ी ज़्यादा फिल्में करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और भी कलाकार व्यस्त रहते हैं, लेकिन पवन सिंह फिल्में करते हैं लेकिन थोड़ी कम करते हैं, चुनिंदा फिल्में करते हैं और बड़े आराम से करते हैं। वो बताते चले कि अगर पवन सिंह के लिए ये खबर बनाई जा रही है कि पवन सिंह को फिल्में नहीं मिल रही हैं तो ये सरासर गलत है, झूठ है। पवन सिंह की एक बहुत बड़ी फिल्म हर हर गंगे रिलीज पे है, बहुत जल्दी आप सबके बीच होगी और देखने को मिलेगी। पवन सिंह की एक बहुत बड़ी film Singh is fire Nepal में शूट होकर के फिल्म तैयार है और फिल्म बहुत जल्द वो भी रिलीज पे है। आपको ये भी बताते चलें कि गदर टू बहुत जल्द शूट होने जा रही है। पवन सिंह एक बहुत बड़ी film crack fighter part two वो भी बहुत जल्दी शुरू होने जा रही है। और भी कई सारी फिल्में आप सबके बीच आने वाली हैं। ये चारों तरफ बनाई जा रही खबरों पर आप भरोसा ना करें। जितने भी अन्य कलाकार लगातार फिल्में कर रहे हैं उनको ढेर सारी शुभकामनाएं हैं, लेकिन पवन सिंह को फिल्में नहीं मिल रही हैं, ये सरासर झूठ है, गलत है और उनके खिलाफ जानबूझकर ये चीज़ें फैलाई जा रही हैं। जब ये खबरें बन रही थीं तो पवन सिंह के फैंस काफ़ी नाराज़ और मायूस हो गए। तो भाई साहब, सच्चाई सामने है। आपको क्या कुछ लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में दिखाएंगे कुछ और, तब तक के लिए अपने भाई किशन कुमार को दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।